तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel competition Gaurav में। दोस्तों, CTET कब होना है निश्चित नहीं है, पाँच जुलाई हो सकता है पोस्टपोन हो जाए। अगर नहीं भी पोस्टपोन होता है तो आप तैयारी रखें, और अगर पोस्टपोन होता है तो ये मान के चलिए सोलह अगस्त के बाद ही कभी भी हो सकता है, ठीक है। तो चलिए देखिए, CTET में क्या होता है कि आपको जब तक ये ना मालूम हो कि लास्ट ईयर का पेपर पैटर्न क्या है, तब तक आप आगे पढ़ाई नहीं कर सकते हैं। तो उसी आधार पर लास्ट ईयर पेपर पैटर्न के हिसाब से हम बात कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। हम्म, और सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने आ चुका है। पहला क्वेश्चन है, which of the following construct does right to education act two thousand nine, two thousand nineteen advocate. थोड़ा समझिएगा, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 क्या कहता है। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 ये कहता है कि हर बच्चे को एक समान स्कूलिंग होनी चाहिए, किसी बच्चे के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए, ठीक। और बच्चा चाहे किसी भी सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, भाषिक पृष्ठभूमि का हो, उसको एक समान विद्यालय में निःशुल्क शिक्षा दी जाए छः से चौदह साल, याद रखिएगा सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स। लेकिन ये 2009 की बात कर रहे हैं। अगर इसी जगह 2016 अधिनियम होता तो उसमें ध्यान रखना है कि 6 से 18 वर्ष तक के जितने भी दिव्यांग बच्चे हैं उनके लिए मुफ्त शिक्षा का अधिकार दिया गया है। तो ये जो 2009 कह रहा है, ये 2009 6 से 14 साल तक के बच्चे को किसी भी समूह के हो, निःशक्त हो, अला-, अलावान्वित हो, दुर्बल हो या किसी भी तरह से हो, उनको निःशुल्क शिक्षा का अधिकार देता है। यानी ये ऑप्शन इस, मतलब इसका आंसर रहेगा ए। लेकिन इस बात का याद रखिएगा 2009 कहा है, अगर 2016 होता तो वहाँ पे 6 से 18 साल होता दिव्यांग बच्चे, ठीक है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा वो कौन सी फिलोसफी है that all children have a right to get equal education in a regular school system. यही, यही है समावेशी शिक्षा, जहाँ पर किसी बच्चे के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। और वो कहता है कि सभी को रेगुलर स्कूलिंग मिलनी चाहिए, सबको समान शिक्षा का अधिकार मिलना चाहिए, सभी को समान अवसर मुहैया कराए जाएं। देखिए, हमें स्कूल में ये सोच के नहीं बैठना कि ये बच्चा कमज़ोर है, ये पढ़ नहीं पाएगा या ये कुछ नहीं कर पाएगा, ऐसा कुछ नहीं। हमें हर बच्चे के साथ समान व्यवहार करना है, उन्हें मैक्सिमम सफलता वो कैसे गेन कर सकते हैं इसके अवसर उत्पन्न कराने हैं, ठीक है भाई। और किसी भी तरह से देखिए, हर बच्चा अलग-अलग तरीके का होगा, अलग-अलग पृष्ठभूमि से आया बच्चा होगा, तो हमें उसका सम्मान भी रखना है और बच्चों तक ये मैसेज भी पहुंचाना है कि हम डाइवर्सिटी, विविधता का सम्मान करते हैं और सारे बच्चे एक समान हैं, ठीक है। तो इसका आंसर होगा समावेशी शिक्षा, आंसर है इसका डी। चलिए बढ़ते हैं आगे अगले क्वेश्चन पे।
अगला क्वेश्चन कह रहा है अ टीचर शुड, टीचर को क्या चाहिए? अब देखिए पहला ऑप्शन क्या कह रहा है कि विशेष संस्कृति समुदाय के बच्चों को बढ़ावा देना, बिल्कुल गलत, भेदभाव तो टीचर कर ही नहीं सकता है, ठीक। फिर कह रहा है वह विद्यार्थियों के बीच सांस्कृतिक विभिन्नताओं के और विविधताओं की अनदेखी करें, नहीं भाई, आप अनदेखी नहीं कर सकते, हमें तो उनकी सांस्कृतिक और विविधताओं का सम्मान करना है, अनदेखी थोड़ी करना है, उनको नेग्लेक्ट थोड़ी करना है, उनका सम्मान करना और बच्चों तक ये मैसेज भी पहुंचाना है कि हम विविधता का और जो अलग-अलग संस्कृति से आप लोग आए हैं उसका सम्मान भी करते हैं, उसका महत्व भी करते हैं, महत्व भी देते हैं और आप हमारे लिए महत्वपूर्ण हैं। याद करिए आप किसी, अ, कस्टमर केयर पे फ़ोन करते हैं तो वो क्या बोलते हैं कि आपकी कॉल हमारे लिए महत्वपूर्ण है, ठीक। तो वहाँ तो हर तरह के लोग फ़ोन करते होंगे ना, ग्रामीण अंचल के भी, शहरी के भी, आईएएस अधिकारी भी हो सकता है कोई फ़ोन करे, कोई गांव का आदमी भी कर सकता है, कोई बिना पढ़ा लिखा भी करेगा। तो वो लोग क्या बोलते हैं, आपकी कॉल हमारे लिए महत्वपूर्ण है। इसी तरह इस ऑप्शन के आधार पे ये सही होगा सी वाला, यह संप्रेषित करें कि वह कक्षा कक्ष में सभी संस्कृतियों का सम्मान करती, महत्व देती है, यानी answer, the right answer is C. Next question की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर क्या है, चिल्ड्रन लर्न इफेक्टिवली when, बच्चे कब सीखते हैं? याद करिए थॉर्नडाइक का लॉ ऑफ रेडीनेस, तत्परता का नियम, तत्परता का नियम याद है ना? थॉर्नडाइक के तीन मुख्य नियम थे और पांच गौण नियम। तीन मुख्य नियम में एक क्या था इनका, तत्परता का नियम। तत्परता का नियम क्या कहता था? बच्चे जिस काम को करने के लिए राजी होंगे, जिस काम को करने के लिए तैयार होंगे, वह जल्दी सीखेंगे। और बच्चों के अंदर एक खास बात होती है, बच्चे तब ज़्यादा सीखते हैं जब उनको फ्री होके सिखाया जाए, कोई ऑर्डर ना हो, रटने की बात ना हो, और बच्चे स्वयं करें। बच्चे स्वयं करके देखेंगे तभी करेंगे, नकल अकल से नहीं होगा, याद करने से नहीं होगा। अब देखिए पहला ऑप्शन क्या लिखा है, याद करना। आप याद रखिएगा, आप याद रखिएगा CTET के, यूपी टेट के किसी क्वेश्चन के ऑप्शन में अगर लिखा हो याद करें, कंठस्थ करें, मेमोराइजेशन, तो वो आंसर गलत होगा। तो उसका पहला गलत हो गया। दूसरे वाले में कह रहा है नकल करना, ये भी गलत है। तीसरा बिल्कुल सही है, they actively participate in different activities and task, वे विभिन्न गतिविधियों एवं कक्षा कार्यों में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। देखिए जब बच्चा स्कूल के सारे एक्टिविटी में भाग लेगा, पढ़ाई में भी, खेल में भी, डांसिंग में भी, सिंगिंग में भी, तभी वो बच्चा ज़्यादा एक्टिव होगा, ज़्यादा सीखेगा। आपको एग्जाम्पल बताएं, छोटे बच्चे आपने देखा होगा जो पीजी और एलकेजी में होते हैं, कोई, अ, एक पोएम याद करते हैं। अब आप देखिए वहाँ के टीचर्स पोएम कैसे याद कराती हैं, पोएम के साथ साथ बच्चों के हाथ पैर की एक्टिविटी करवाती हैं, है ना। देखा होगा ना मछली जल की रानी या ट्विंकल ट्विंकल में, तो बच्चे हाथ लगा लगा के काम करते हैं, मतलब हाथ भी हिलाएंगे, कुछ ना कुछ एक्शन करेंगे। इसका मतलब आप समझिएगा, जब तक बच्चा किसी चीज़ में अटैच्ड नहीं होगा, एक्टिविटी नहीं करेगा, वो सीख नहीं पाएगा। तो इसका आंसर क्या है, C. Right answer is C. चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर हम लोग बढ़ते हैं।
कह रहा है children should dash dash question in the class, बच्चों को कक्षा में प्रश्न। भैया आप सोचिए, बच्चों को कक्षा में प्रश्न पूछने चाहिए कि नहीं पूछने चाहिए? तो याद रखना, बच्चों को पूछना चाहिए, क्वेश्चन आंसर पूछना चाहिए। और टीचर को क्या करना है, टीचर को उन बच्चों को क्वेश्चन पूछने के लिए इनकरेज करना है, उत्साहित करना है, क्योंकि बच्चे देखिए जिज्ञासु प्रवृत्ति के हैं। पियाजे ने कहा था कि बच्चे नन्हे वैज्ञानिक होते हैं। पियाजे ने कहा था बच्चे नन्हे वैज्ञानिक होते हैं, वो अपनी दुनिया का निर्माण स्वयं करते हैं। अब अगर बच्चा किसी चीज़ को देखकर जिज्ञासु प्रवृत्ति नहीं दिखाएगा, क्यूरियोसिटी नहीं दिखाएगा, क्वेश्चन पूछेगा नहीं, तो उसको याद भी नहीं होगा। आपने देखा होगा बच्चे कई बार आपको लगता है फालतू चीज़ पूछ रहे हैं, बच्चे पूछते बहुत है ऐसा क्यों, वैसा क्यों, वैसा क्यों। ये जिज्ञासा है, जितनी ज़्यादा जिज्ञासा होगी उतना ही अच्छा होगा। हमें तो बच्चों को इनकरेज करना चाहिए कि बेटा और पूछो और पूछो। यानी इसका राइट आंसर है D, be encourage to ask, पूछने के लिए प्रेरित करना चाहिए। चलिए question number six, six question में कह रहा है which are the following is not a key process through which the meaningful learning occurs. कह रहा है कौन ऐसी घटना नहीं है जिसके द्वारा सार्थक अधिनियम नहीं होता है। कौन नहीं है? ऑप्शन में आप देखोगे तो एक ऑप्शन आपको मिलेगा, अभी मैंने बोला था कंठस्थीकरण एवं स्मरण। भैया किसी भी पढ़ाई की बात में रटना, स्मरण करना, मेमोराइजेशन, ये गलत होता है। मैंने आपसे पहले कहा किसी भी क्वेश्चन के ऑप्शन में ये लिखा हो, समझिएगा ये ऑप्शन तो होगा ही नहीं। लेकिन ये तो होगा नहीं तो हम यहाँ क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि भैया क्वेश्चन में कह रहा है कौन नहीं है और यही तो नहीं है, यानी इसका आंसर क्या है? डी, मेमोराइजेशन एवं रिकॉल। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या दो कॉलम दिए गए हैं, कॉलम ए है, कॉलम बी है, और कह रहा है उसका मिलान करना। ठीक है, मिलान करते हैं भाई। एक तरफ दिया है, इंग्लिश में नहीं है इसमें, एक तरफ दिया प्रतिभाशाली यानी गिफ्टेड, सेकंड में भैया अधिगम अशक्तता लर्निंग डिसेबल्ड, तीसरा है क्रिएटिव, और चौथा क्या है ए डी एच डी। भैया जिनके पास पेन कॉपी हो लेके भी थोड़ा बैठिएगा, ए डी एच डी का मतलब भी समझिएगा। अटेंशन, अटेंशन का मतलब होता है अवधान, डिफेक्ट यानी कमी, फिर है हाइपर एक्टिविटी, हाइपर एक्टिविटी का मतलब हो गया क्या भैया अतिसक्रियता, और डिसऑर्डर व्यतिक्रम, ए डी एच डी अवधान कमी अतिसक्रियता अधिगम। ठीक, अवधान कमी इसका मतलब भी समझिएगा, अवधान का मतलब अटेंशन होता है, अवधान कमी यानी अटेंशन में कमी, आपके ध्यान देने में कमी, अतिसक्रियता व्यतिक्रम, इसका मतलब क्या है ऐसे बच्चे जो बहुत आसानी से, मतलब जो किसी चीज़ पे ज़्यादा देर कंसंट्रेट ना हो पाए, पढ़ रहे हैं, किसी ने बगल में खांस दिया तो उनका अटेंशन ख़त्म हो गया, वो देखने लगे उसी बच्चे को, या कोई हंस दिया, कोई रो दिया, मतलब छोटी छोटी चीज़ों में उनका कंसंट्रेशन ब्रेक हो जाता है, वो बच्चे होते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं पहला क्या है, प्रतिभाशाली। तो भैया गिफ्टेड है, इसका मतलब आप समझ जाइएगा, इसमें ऑप्शन में साफ साफ दिख रहा है, आप ढूंढिए कौन सा वाला है। हमें डी दिख रहा है, शीघ्रता से एवं स्वतंत्र रूप से सीखने की योग्यता। प्रतिभाशाली बच्चे समझे ना कौन है, 140 प्लस वाले, और इनके अंदर तो बहुत सारी खूबियाँ होती हैं। अच्छा ये लोग अच्छा चिंतन करते हैं, अपने आप सोच सकते हैं, जल्दी सीखते हैं, फ्लेक्सिबल होते हैं, किसी चीज़ की अपनी आलोचनाओं को सहने वाले होते हैं, राइटिंग अच्छी होती है, है ना, चीज़ों को जल्दी समझ लेते हैं, जल्दी कैच करते हैं, और चीज़ों को अच्छे से, उनके पास वाक्य विचार भी ज़्यादा होंगे, ग्रामर पोर्शन भी उनका अच्छा होगा, कई सारी चीज़ें होती हैं। 140 प्लस उनकी आईक्यू होता है। तो इसका भैया पहले का तो हमको दिख रहा है डी, तो पहले का डी कहाँ है, ऑप्शन ए भी है, बी भी है, अच्छा तीन है, चलिए कोई बात नहीं। दूसरा है लर्निंग डिसेबिलिटी, अधिगम अशक्तता, इसका मतलब होगा धारा प्रवाह पढ़ने में कमी, यानी सेकंड का होगा ए। अब सेकंड का ए ऐसा तो केवल ऑप्शन नंबर ए में दिखा रहा है पहले वाले में। और देख लेते हैं क्रिएटिविटी, क्रिएटिविटी का मतलब क्या भैया, मूल समाधानों के विषय में सोच रखना, यानी इसका ऑप्शन नंबर कौन सा ही होगा, ए। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन बाद एट में आते हैं। एट में कह रहा है बच्चों की गलतियाँ। भैया बच्चों की गलतियाँ क्या होते हैं समझ लीजिएगा। As a teacher, as a teacher आप ध्यान रखिएगा, बच्चों की गलतियाँ हमारे लिए एक बहुत बड़ा मौका है। हमारे लिए ये मौका है ये जानने का, जानने का कि आखिर उनके अधिगम में क्या कमी है, हम जो पढ़ा रहे हैं उसमें उसको क्या समझ में आया, क्या नहीं आया। और बच्चे देखिए गलतियाँ करेंगे, क्यों? क्योंकि जब कोई आदमी साइकिल सीखता है तो साइकिल से गिरता भी है ना, तो साइकिल से गिरना साइकिल से सीखने का एक प्रक्रिया का एक हिस्सा है, भूलना याद करने का एक हिस्सा है। इसी तरह गलतियाँ एक हिस्सा किसका है, लर्निंग का। बच्चा जो सीखेगा वो गलती तो करेगा, ऐसा तो कोई व्यक्ति नहीं होगा। सचिन तेंदुलकर भी जब क्रिकेट खेलने गए होंगे तो शुरुआत में कुछ गलतियाँ किए होंगे। तो ये एक मौका है और बच्चों के लिए हम कह सकते हैं अधिगम का एक हिस्सा है। तो ऑप्शन के हिसाब से आप देखें तो B a part of learning and give an insight into their thinking, ये तो भैया पढ़ अधिगम का एक हिस्सा है। देखिए बच्चे के लिए अधिगम का हिस्सा है, बच्चे गलतियों से ही सीखते हैं। टीचर के लिए गलती एक मौका है ये जानने का कि बच्चे सीखने में कहाँ गलती कर रहे हैं या हम जो बता रहे हैं उसमें बच्चा कहाँ गलती कर रहा है। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं।
इसमें कह रहा है असेसमेंट, मूल्यांकन क्या होता है? तो भैया मूल्यांकन का मतलब आप सीधे से समझ लो अपनी भाषा में। एग्ज़ाम, हम लोगों के यहाँ स्कूल में एग्ज़ाम होता है, उसके अलावा कई सारी एक्टिविटीज़ होती हैं, राइटिंग कंपटीशन भी हो सकता है, जीके कंपटीशन, पेंटिंग कंपटीशन, ये सारी जो चीज़ें हैं इन सारे को बोलते हैं क्या भैया? मूल्यांकन, असेसमेंट। और मूल्यांकन ध्यान रखिएगा हमारी शिक्षण प्रक्रिया का एक अभिन्न हिस्सा है, इसके बगैर मूल्यांकन हो नहीं सकता, मूल्यांकन के बगैर शिक्षण हो नहीं कर सकता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। जब तक बच्चे फॉर्मल और इनफॉर्मल तरीके से उनका टेस्ट न लिया जाए, यहाँ पे फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों मूल्यांकन होने चाहिए। एक तो पढ़ाई वाला टेस्ट, लेकिन पढ़ाई के अलावा डिसिप्लिन, ड्रेस, उनका वे ऑफ टॉकिंग, बिहेवियर, इन सबको भी लिया जाता है। ये होता है इनफॉर्मल, यानी दोनों तरीके होना चाहिए। तो ऑप्शन आप देखिए, एक कह रहा है should be a part of teaching learning process, ये अधिगम प्रक्रिया का एक हिस्सा होना चाहिए, मेरे हिसाब से तो यही सही है। फिर कह रहा है केवल नंबरों के, नहीं भाई, should be done only in terms of marks, नहीं। देखिए नंबरों के आधार पे आप कैसे कर सकते हो? क्या जिनके मार्क्स नहीं आते वो अच्छे नहीं होंगे, या केवल मूल्यांकन नंबरों के आधार पे होगा? नहीं, मूल्यांकन ओवरऑल होना चाहिए, तो ये गलत हो गया। तीसरे में कह रहा है should be based on objective type written test, यानी कह रहा है कि वस्तुनिष्ठ प्रकार के लिखित कार्यों पे आधारित होना चाहिए। नहीं भाई, वस्तुनिष्ठ क्यों, ऑप्शनल क्यों? ऑप्शनल भी होना चाहिए, वेरी शॉर्ट भी होना चाहिए, शॉर्ट भी होना चाहिए, कुछ सुनना भी चाहिए। आप देखो ना एग्ज़ाम में, आपको एग्ज़ाम देते हो तो क्या केवल ऑप्शनल क्वेश्चन होते हैं, क्या बाद में इंटरव्यू या टेस्ट नहीं होता है, रिटर्न नहीं होता है, है ना? ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, should be a part of teaching learning process, ये अधिगम शिक्षण प्रक्रिया का एक हिस्सा होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ रहे हैं। टेन में कह रहा है in a constructive frame learning is, संरचनात्मक दृष्टिकोण के अनुसार अधिगम क्या है? तो भैया अधिगम क्या है? अधिगम समझिएगा, अधिगम एक बहुत सक्रिय सामाजिक प्रक्रिया है। अधिगम एक तरह से सक्रिय और सामाजिक प्रक्रिया है। और ये भी समझिएगा, पियाजे तो साफ-साफ कह रहे थे कि संज्ञानात्मक विकास, आपको याद होगा ना पियाजे की थ्योरी संज्ञानात्मक विकास वाली, जिसमें इन्होंने चार दिया था, संवेदी पेशी अवस्था यानी सेंसरी मोटर, फिर प्री ऑपरेशन, फिर ऑपरेशनल, फिर कॉन्क्रीट, चार अवस्थाएँ पढ़ी होंगी, जीरो से दो, दो से सात, सात से ग्यारह। उसमें इन्होंने साफ-साफ कहा था कि कोई भी बच्चा ज्ञान का अधिगम जब करता है तो सक्रिय रूप से करता है, ना कि निष्क्रिय रूप से। ये आप लाइन कहीं पर लिख लीजिए, देखिए ये क्वेश्चन आपका टीईटी में बहुत बार आया है, इसको आप सीधे से समझ लीजिएगा। पियाजे के अनुसार, आप डैश डैश करके भी लिखिएगा, पियाजे के अनुसार कॉमा सीखना कॉमा सक्रिय, बस इतना याद रखिए। क्या पियाजे के अनुसार सीखना एक सक्रिय प्रक्रिया है, बच्चे भी एक्टिवली सीखते हैं, ना कि एक्टिव। बच्चे, छोटे बच्चे, इसीलिए पियाजे ने कहा था कि छोटे बच्चे नन्हे वैज्ञानिक है जो अपनी दुनिया का निर्माण स्वयं करते हैं। छोटे बच्चे रट के नहीं सीखेंगे, छोटे बच्चे स्वयं करके सीखेंगे। अब ये क्वेश्चन जो छोटे बच्चे नन्हे वैज्ञानिक हैं, आपके हर बार CTET में दो बार पूछा जाता है। अभी देखिएगा इसी सेट में कहो दो बार आ जाए, ठीक। चलिए, तो इसका ऑप्शन नंबर सही होगा डी, सक्रिय एवं सामाजिक प्रक्रिया। क्वेश्चन नंबर इलेवन में आ जाओ। When teachers have positive beliefs about student and their abilities the student. अच्छा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। देखिए, ये तो अध्यापक छात्र संबंध एक टॉपिक उससे संबंधित समझिएगा। एक शिक्षक को विद्यार्थियों एवं उनकी योग्यताओं के बारे में जब सकारात्मक विकास होता है, क्या होता है समझिएगा। अब हमको मान लीजिए बीस साल पढ़ाते हो गए, बीस साल, बीस साल हो गया, टू थाउजेंड पढ़ाना चालू किया था। कई बच्चे ऐसे मिले जिनको देख के कह दिया तुम परेशान ना हो, मेहनत करोगे हो जाएगा। कई बार बच्चे शिकायत लेकर आते हैं, अरे सर डेढ़ साल से पढ़ रहे हैं, घर वाले भी टोक रहे हैं, सर कब होगा। तो ये कहा गया नहीं बेटा परेशान ना हो, एग्ज़ाम होगा, तुम पास होगे, ये गारंटी मेरी है। तो बच्चा क्या, जैसे ही हमने कहा गारंटी बेटा लिखित हम तुमको दे देंगे, बस तुम रास्ते से भटकना नहीं, रेगुलर कोचिंग आना, रेगुलर पढ़ना, तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा। और हुआ, 99% जिन लोगों के लिए कहा गया हुआ। अब किसी ने कोचिंग छोड़ दी या कोई समस्या हो तो एक अलग की बात है, लेकिन इससे क्या होता है, इससे बच्चे के अंदर भी एक संबल आता है, एक उसके अंदर एक कॉन्क्रीटनेस आती कि नहीं हम कर सकते हैं, ठीक। तो अगर इसके हिसाब से क्वेश्चन देखा जाए तो साफ साफ देखिए ऑप्शन नंबर डी सीख है कि सीखने के लिए उत्सुक एवं प्रेरित, they are eager eager and motivate to learn. बच्चा तभी तो सीखेगा। अब देखिए, अगर हम बच्चों के ऊपर बहुत पॉजिटिवली बिलीव करेंगे तो पहला ऑप्शन जैसे लिखा निश्चिंत हो जाएगा बच्चा, निश्चिंत थोड़ी होगा, उस पर एक प्रेशर पड़ेगा कि सर मेरे पर इतना विश्वास करते हैं, हमको और पढ़ना चाहिए। दूसरे में कहता है उत्साह भंग हो जाते हैं, ये तो हो नहीं सकता भाई। आप किसी के लिए पॉजिटिवली सोच रहे हैं तो उसका उत्साह कैसे भंग हो जाएगा, तो ये भी गलत है। तीसरे में कहता है किसी रूप से प्रभावित नहीं होगा, नहीं, ये भी गलत है। आप किसी पे विश्वास करोगे नहीं तुम कर सकते हो, you can, you did, you can, you did, आप कर सकते हो। हम लोग क्या कोचिंग में पढ़ पढ़ाते हैं ना, देखते हैं बच्चा टी टी कर रहा है, फिर वो दो दो साल तक बेचारा सुपर टेट कर रहा है, तो बड़ा डिप्रेस्ड हो जाता है, बड़ा परेशान हो जाता है, अरे सर वैकेंसी रुक गई। लेकिन जब हम ये बोलते हैं अरे तुम लिखित में लो तुम्हारा हो जाएगा, तब कहीं ना कहीं उसके अंदर एक बल आता है। तो सी तो बिल्कुल ही गलत है, तो इसका डी होगा सही, डी वाला, are eager and motivated to learn, सीखने के लिए उत्सुक और प्रेरित। ओके, तो क्वेश्चन नंबर डी सही है। इलेवन में आते हैं, सॉरी ट्वेल्व में आते हैं। A teacher can encourage children to become effective effective problem solver by. भैया किसी बच्चे को हमें कैसे समस्या समाधान को करने के लिए सक्षम बनाएँ। कैसे? याद है आपको चिंपैंजी वाला प्रयोग? चिंपैंजी वाले प्रयोग में क्या किया गया था? कोहलर ने क्या किया था? एक चिंपैंजी को लिया था, केले बाँध दिए थे, कुछ खाली डब्बे रख दिए थे। चिंपैंजी अपने आप आया, उसने समस्या देखी, केले डिब्बे उसने डिब्बे उठाए, डिब्बे के ऊपर डिब्बा फिर चढ़ा और जो भी किया। ये क्या है? इसको आप ऐसे समझिएगा, पहले तो बच्चों के सामने कोई समस्या आए, बच्चे समस्या का कोई ना कोई अंदाज़ा लगाएँ, उसके बाद बच्चों के सामने तीन चार रास्ते हों जिनके बोलते हैं बहुविकल्पी ऑप्शन हो। बच्चे समस्या का समाधान स्वयं ढूंढ सकते हैं, उनको आप छोड़ दीजिए, बच्चा ढूंढ लेगा। आप घर में चार दिन मोबाइल छोड़ जाइए, बच्चा भी सब बता देगा कहाँ से गेम होते हैं, कहाँ से खेले जाते हैं। जो आप नहीं खेल पाते होंगे गेम, बच्चा खेल लेगा। क्यों? क्यों? क्योंकि बच्चा यहाँ पे पियाजे का नियम भी लगेगा, लॉ ऑफ रेडीनेस, बच्चा तैयार है उस चीज़ को सीखने के लिए। और दूसरी चीज़, समस्या के सामने साथ साथ उसके बहुत सारे ऑप्शन भी होंगे, यानी इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। ऑप्शन नंबर सी सही है क्या? Encouraging children to make initiative guesses and to look at multiple solution of the problem. Question number option number C. Okay, question number thirteen, वो विधियाँ जिनके प्रयोग से, भैया वो विधियाँ जिनके प्रयोग से स्व पहल व प्रयास शामिल हैं। समझिएगा, स्व प्रयास, स्व पहल, विद्यार्थी, देखो क्वेश्चन के हिसाब समझो, विद्यार्थियों की स्व पहल, बच्चा स्वयं पहल करेगा। अब विद्यार्थी कौन है? अधिगमकर्ता। विद्यार्थी कौन है? लर्नर, अधिगमकर्ता। तो अधिगमकर्ता स्वयं अपनी पहल करेगा, स्वयं प्रयास करेगा, यानी ये वो विधि हो गई जिसमें जो अधिगमकर्ता, अधिगमकर्ता कौन है? स्टूडेंट, ठीक। तो अधिगम करता है वो उसकी आवश्यकताओं का आधार बनाया जाता है। यहाँ पर अधिगमकर्ता स्वयं अपनी समस्याओं को सॉल्व करता है, स्वयं पहल करता है, प्रयास करता है। टीचर की भूमिका क्या है? टीचर यहाँ पर केवल सुविधा प्रदाता की भूमिका निभाता है, सुविधा प्रदाता की, गाइड, एज ए गाइड, उपदेश नहीं देगा, ऑर्डर नहीं देगा, निर्देश नहीं देगा, हाँ सजेशन दे सकता है। और साथ साथ कभी-कभी बच्चे अपना एक ग्रुप बना लेते हैं पढ़ाई का या किसी समस्या समाधान का, और आपस में मिलकर किसी चीज़ को करते हैं। आप समझ चुके होंगे अब तक यहाँ पे सेंटर में कौन है? बच्चा। बच्चा मतलब जो सीखने वाला है, सीखने वाला का मतलब जो अधिगम करता है, लर्नर है, यानी यहाँ पे ऑप्शन होगा बी, लर्नर कंसंट्रेटेड मेथड, अधिगम कर्ता केंद्रित विधि। आंसर हमारा सही है बी।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। आप ये लैंग्वेज पढ़ रहे होगे, जो विद्यार्थी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते वो महसूस कर पाते हैं, इसको थोड़ा और समझिएगा अच्छे वे में। देखिए, हमने ये सोचा कि यार हम अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रहे, हम अच्छे नहीं हैं। अभी आपने हाल ही में एक केस देखा होगा, एक बड़ा दुखद केस हुआ कि बॉलीवुड के एक बहुत अच्छे एक्टर सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड किया। सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड किया का मतलब समझिएगा, दो चीज़ें हमारी बॉडी में होती हैं, एक संज्ञान, एक संवेग, एक कॉग्निशन, एक इमोशन। कॉग्निशन संज्ञान, जो ज्ञान हमारे पास है उसे बोलते हैं कॉग्निशन, और इमोशन क्या है, संवेग। ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं। अपोजिट हैं इसका मतलब एक दूसरे से जुड़े हैं। देखो, कोई पॉजिटिव होगा तो धनात्मक संबंध बनाएगा तो भी जुड़ा होगा। कभी-कभी दो लोग ऋणात्मक संबंध बनाते हैं लेकिन संबंध तो बनाते हैं, यानी संज्ञान और संवेग अलग-अलग नहीं है, एक साथ जुड़े हुए हैं लेकिन निगेटिव हैं। निगेटिव का मतलब ये हो गया कि व्यक्ति के अंदर जितना संवेग होगा ज़्यादा, इमोशन जितना ज़्यादा होगा, उसके अंदर ज्ञान की कमी होगी। कभी-कभी लोग नहीं भावुकता में गलत कदम उठा लेते हैं, तो भावुकता बढ़ी मतलब इमोशन बढ़ा, और गलत कदम उठाया इसका मतलब ज्ञान की कमी। ठीक, तो अगर यहाँ पे आएगा तो आप ऐसे याद रखिएगा कि संज्ञान और संवेग अलग-अलग नहीं हैं, निगेटिव हैं। अगर संज्ञान ज़्यादा होगा संवेग कम होगा, संज्ञान कम होगा संवेग ज़्यादा होगा। आप देखिए कि जिन लोगों के अंदर ज्ञान होगा वो कोई इमोशनल कदम नहीं उठाते हैं, और जिनके अंदर ज्ञान की कमी होगी, देखते हुए टीवी पे पढ़ते हुए छोटी-छोटी बातों में कि दो बहनों ने आपस में झगड़ा किया, फांसी लगा ली, टीवी नहीं देखने को मिला फांसी लगा ली, पत्नी ससुराल से मैके नहीं आई, मैके ससुराल नहीं आई, फांसी लगा ली। ये क्या है? कुछ देर के लिए इमोशन इतने ज़्यादा हो गए कि उसने संज्ञान को ढक लिया। It means संज्ञान संवेग एक साथ हैं लेकिन अपोजिट। क्लियर? क्वेश्चन नंबर, यानी इसका ऑप्शन क्या हो गया, डी वाला। फिफ्टीन में आ जाओ। फिफ्टीन में कह रहा है which of the following is the primary socialize, socialized socializing agency. भैया सामाजिकरण की पहली प्राथमिक कौन है? तो सबको मालूम भैया फैमिली है। फैमिली में बचना, बच्चा उठना बैठना, समाज में अपने पापा मम्मी चाचा बाबा दादी से कैसे बात करना है, टीचर से कैसे बात करना है, बड़ों से कैसे बात करना है, अपने यहाँ दूध वाला आ रहा है उससे कैसे बात करना है, सफाई कर्मचारी से कैसे बात करना है, ये सारी चीज़ें सामाजिक प्रक्रिया को सिखाया जाता है। इसमें ज़्यादा बोलना नहीं है, आप समझ जाना। इसका ऑप्शन होगा डी, फैमिली। आगे आते हैं, अब क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करते हैं। सिक्सटीन में क्या है? The major Proposition of Jean Piaget theory is that. Jean पियाजे का सिद्धांत क्या था, समझिएगा। जीन पियाजे का सिद्धांत ये कि बच्चे भी सोचते हैं और बड़े भी सोचते हैं। बच्चों और बड़ों की सोच अलग होती है। हम सोचते हैं स्कूल जाना अच्छा है, स्कूल में डट के मेहनत करो, आईएएस बनो, टीचर बनो, पीसीएस बनो या और बड़े अधिकारी बनो, ये हमारी सोच है। बच्चों की सोच क्या है? हम खेलेंगे, टीवी देखेंगे, रिमोट से गेम खेलेंगे, मोबाइल से गेम खेलेंगे, है ना, या क्रिकेट खेलेंगे या मस्ती करेंगे, ज़्यादा देर तक सोएंगे, सुबह नहाएंगे नहीं, ये सारी चीज़ें। बच्चे हमसे ज़्यादा भी सोच सकते हैं, कम भी सोच सकते हैं, इसका कोई पैमाना नहीं है। यानी बच्चे हमसे ज़्यादा सोचेंगे, कम सोचेंगे, इसका कोई पैमाना नहीं है। लेकिन हाँ, एक चीज़ का पैमाना है कि बच्चे की जो क्वालिटी होती है सोचने की, वो हमसे कम होती है। यानी बच्चे क्वालिटेटिवली हमसे अलग होते हैं सोच में। तो इसका सी ऑप्शन आप देखिएगा, children thinking is qualitatively different from adults. ठीक, बच्चों की सोच गुणात्मक रूप से अलग होती है, मात्रात्मक रूप से नहीं, क्वांटिटी अलग नहीं होती है, क्वांटिटी, लेकिन हाँ क्वालिटी अलग है। हमारी सोच की क्वालिटी अलग है और बच्चों की सोच की क्वालिटी अलग है। तो इसका आंसर हो जाएगा भैया सी वाला। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में आ जाओ, जेंडर क्या है? तो भैया समझिएगा, जेंडर यानी लिंग, समाज में पुरुष कौन है, महिला कौन है, उनका व्यवसाय कौन है, ठीक। इवन हमारे समाज में क्या है, पुरुषों और महिलाओं की भूमिकाएं बिल्कुल अलग-अलग हैं, बिल्कुल अलग-अलग हैं। यहाँ तक कि वो क्या खिलौने लेंगी, कौन से व्यवसाय, कौन सा रंग होगा, ये भी सब अलग-अलग है। यानी ये एक तरह की सामाजिक संरचना है जिसमें पुरुषों और महिलाओं के लिए कुछ निश्चित एक भूमिकाएं बांध दी गई हैं। खिलौने भी अलग-अलग हैं पुरुष महिलाओं के। बच्चा लड़का होगा तो गन से खेलेगा, बंदूक से, लड़की होगी तो डॉल से, ठीक। उनके लिए व्यवसाय भी अलग-अलग है। किसी होटल में या किसी बड़े ऑफिस में, रिसेप्शन में, स्कूल में प्रिंसिपल एज ए हम एक्सेप्ट करते हैं कि हाँ कोई ना कोई फीमेल हो सकती है, लेकिन ट्रक चलाना है, ऑटो चलाना है, पान की दुकान होगी तो यहाँ पे हम क्या मानेंगे, कोई लड़का ही बैठा होगा। यानी व्यवसाय में भी जेंडर हमने कर दिया। इवन कलर तक अलग-अलग है। तो ये आप समझ लीजिएगा कि हमारा जो समाज है इसमें पुरुष और महिलाएं दोनों हैं, लेकिन दोनों की भूमिकाएं अलग-अलग करके मानी जाती हैं। यानी जेंडर एक तरह की सामाजिक संरचना है। आप देखा होगा कि आप ये समझ लो, आ, एक कुश्ती के लिए हमें किसी को भेजना है कंपटीशन में, स्कूल में एज ए टीचर हमें कुश्ती के लिए किसी को भेजना है, तो हम क्या करेंगे, लड़के को भेजेंगे। लेकिन इसी तरह कोई कंपटीशन हो जाए सिंगिंग का तो हम लड़की को भेजेंगे। तो ये जो जेंडर इनइक्वलिटी है, ठीक है ना, ये हम लोग बोल सकते हैं क्या कि जेंडर स्टीरियोटाइपिंग है, यानी रूढ़िवादिता ये समाज में हर जगह पाई जाती है। इसीलिए हम कह सकते हैं जेंडर एक तरह की सामाजिक संरचना है, ऑप्शन नंबर बी। अब 18 में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 18 में आते हैं। निम्नलिखित में से कौन विकास के व्यापक आयामों का, देखिए विकास के कई सारे आयाम हैं, मुख्यतः पाँच आयाम होते हैं। यहाँ पे हर ऑप्शन में चार चार दिए हैं, आप लोग पेन कॉपी लिए हों तो आप ट्रिक याद रखें, P C S me, P C S P C S, P C S me, me माने एम ई मी, यानी मैं पी सी एस, है ना, मैं पी सी एस। कैसे? पी पी सी एस का मतलब P C S, P C S होता है ना, U P P C S, I S P C S. P का मतलब यहाँ पे फिजिकली है, शारीरिक। सी का मतलब कॉग्निटिव, संज्ञानात्मक। पी सी एस, एस का मतलब सामाजिक, यानी शारीरिक विकास, संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक विकास। और हमने बोला मी, एम ई, तो एम से है मोरल्टी, नैतिक विकास, और ई से है इमोशनल, संवेगात्मक विकास। ये पाँच विकास होते हैं पी सी एस मी, और इस पाँच में से चार दिए गए हैं ऑप्शन नंबर डी में। तो यानी इसका आंसर क्या होगा? राइट आंसर इज डी. आगे आ जाओ भाई 19 वाले क्वेश्चन में से, कह रहा कौन सा कथन सही है? तो भैया ये सारे कथन बुद्धि वाले सही हैं। तो बुद्धि के विषय में सबसे मेन चीज़ आप समझ जाइएगा, बुद्धि बहुआयामी होती है। आपने पढ़ा होगा बिने का एक कारक सिद्धांत, हालांकि वो उसका ऐतिहासिक महत्व है, उसका खंडन हो चुका है। बुद्धि का एक कारक सिद्धांत भी है, द्विकारक सिद्धांत भी है, त्रिकारक सिद्धांत भी है, है ना, बहुकारक सिद्धांत भी है, थ्री डी सिद्धांत भी है। एक चीज़ ध्यान रखिएगा आप सभी लोग, जो भी लोग वीडियो देख रहे हैं, आप में से स्क्रीन पे मेरा व्हाट्सअप नंबर चलता है, यूट्यूब मेरा वीडियो चल रहा है वो तो आप लोग देख ही रहे हो, व्हाट्सअप नंबर है। आप लोग जिनको भी कहीं कोई चीज़ सीखनी हो, टीटी संबंधित चीज़ें चाहिए हो, वो हाई टीटी लिखकर, हाई एच आई हाई, फिर टीटी लिख के हमको इसी नंबर पर व्हाट्सअप कर दें, तो जो मेरे पास चीज़ें हैं वो दे देंगे। अब जैसे उन्होंने बुद्धि के सिद्धांत की बात कर रहे हैं, बुद्धि के सिद्धांत की एक ट्रिक है, वो ट्रिक आपको गूगल पे नहीं मिलेगी, यूट्यूब पे नहीं मिलेगी, कहीं नहीं मिलेगी।
लोग एक ट्रिक बनाते हैं ना, तो थेले थे समूह में, अजीब सी ट्रिक बनाते हैं, उसमें पाँच छः खूब सारी यूट्यूब पे पड़ी हैं, बिल्कुल थर्ड क्लास। मेरी जो ट्रिक है उसमें चौदह बुद्धि के सिद्धांत हैं। एक बार थांडा गार्ड की बहू ने बिना पूछे कैटल की, इस तरह का बहुत बढ़िया सा ट्रिक है, लेकिन अब यूट्यूब पे नहीं है, बोर्ड पे हमने पढ़ाया, उसकी फ़ोटो मेरे पास पड़ी है। तो जिनको भी लगे हाई लिख के केवल टी टी लिख के भेज दीजिएगा, तो मेरे पास जब भी कोई ऐसी कोई चीज़ आएगी हम उस तक पहुंचाएंगे, ठीक है। तो कौन सा कथन सही भैया? बुद्धि बहुआयामी होती है, किसी भी प्रकार से किसी भी व्यक्ति की बुद्धि का सही सही मापन संभव नहीं है, क्योंकि बुद्धि में कई सारी योग्यताएं होती हैं। आप किसी एक चीज़ से दूसरी चीज़ को नहीं नाप सकते हैं। याद रखना, आप किसी भी व्यक्ति की, जैसे मान लो किसी का हम टेस्ट ले रहे हैं, टेस्ट ले रहे हैं, अब बुद्धि में तो कई सारी चीज़ें हैं, हो सकता है हम दो ही तीन चीज़ें पूछ रहे हों। इसका मतलब है बुद्धि में कई सारी चीज़ें होती हैं जिनका मेजरमेंट हम नहीं कर सकते कभी नहीं। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। Intelligence is a multi dimensional involving several abilities, जिसमें बहुत सारे एबिलिटीज़ हों, लेकिन नॉट इंटायरली मेजर मेजरेबल, यानी जिनको हम नाप नहीं सकते हैं बाय इंटेलिजेंट टेस्ट। दुनिया में ऐसा कोई भी टेस्ट नहीं है जिनके द्वारा हम बुद्धि को सही सही नाप सकें, क्योंकि बुद्धि में बहुत सारे डायमेंशनल होते हैं। तो इसका ऑप्शन होगा सी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में आते हैं भैया। कह रहा है in progressive education children are seen as progressive, प्रगतिशील शिक्षा में कैसा समझा जाता है बच्चों को? तो देखिए आज हम तीन चार बार कह चुके हैं, आप याद रखिएगा बच्चों को क्या समझाया जाता है। जीन पियाजे के अनुसार बच्चों को सक्रिय अन्वेषक, एक्टिव एक्सप्लोरर्स के रूप में समझा जाता है, जो स्वयं समस्या का समाधान कर सकते हैं, नन्हे वैज्ञानिक के रूप में अपनी दुनिया का निर्माण स्वयं करते हैं। इन शब्दों को रट लीजिएगा, मैंने आपसे पहले उस समय कहा था, मैंने कहा था ना रट लीजिएगा नन्हे वैज्ञानिक या इस तरह का। तो आप ऑप्शन नंबर बी देखिए, बीस का बी, ऑप्शन नंबर बीस का बी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इक्कीस, ले वाइगोत्स्की के अनुसार, देखो भाई पियाजे और वाइगोत्स्की दोनों ही ये मानते हैं कि बच्चे ज्ञान का निर्माण स्वयं करते हैं, लेकिन पियाजे और वाइगोत्स्की में अंतर क्या है? पियाजे ने सिद्धांत दिया था संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, इनके अनुसार बच्चे ज्ञान का निर्माण कर लेते हैं। लेकिन वाइगोत्स्की ने क्या कहा? वाइगोत्स्की ने कहा संरचना, संज्ञानात्मक जो विकास है भाई पियाजे ने तो संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दे दिया, ठीक, लेकिन वाइगोत्स्की कहते हैं कि संज्ञानात्मक विकास के साथ साथ भाषा का विकास भी होता है, सामाजिक विकास भी होता है, शारीरिक सांस्कृतिक विकास भी होता है। यानी आप कह सकते हो लेव वाइगोत्स्की के अनुसार अधिगम क्या एक सोशल एक्टिविटी है। याद रखिएगा, पियाजे मानते हैं कि बच्चे संज्ञानात्मक विकास से सीखते हैं, लेकिन वाइगोत्स्की मानते हैं कि बच्चे संज्ञानात्मक के साथ साथ भाषा का विकास, सामाजिक विकास, शारीरिक विकास से भी सीखते हैं। यानी 21 का आंसर है D, a social activity. Question number 22 में देखते हैं, कह रहा है कौन सी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, भैया प्री ऑपरेशनल स्टेज की बात चल रही है, प्री ऑपरेशनल स्टेज की बात। आप जानते हैं कि पियाजे की जो संज्ञानात्मक विकास है उसमें चार अवस्थाएं हैं। एक ट्रिक आती है, सबसे पहले मूर्ति आपकी, सबसे पहले मूर्ति आपकी, सबसे का मतलब संवेदी पेशी अवस्था यानी सेंसरी मोटर स्टेज, सबसे के बाद पहले पहले से पूर्व संक्रियात्मक यानी प्री ऑपरेशनल, सबसे पहले के बाद मूर्ति है मूर्त संक्रियात्मक, ठीक, ऑपरेशनल स्टेज, और चौथी है आपकी यानी औपचारिक या कॉन्क्रीट स्टेज। सबसे पहली अवस्था जीरो से दो साल की है, दूसरी अवस्था दो से सात साल की है, तीसरी अवस्था सात से ग्यारह की है और चौथी ग्यारह से ये वाली। इन्होंने बात करी है pre operational stage. Pre operational stage का मतलब हो गया दो से सात साल, दो से सात साल। इसका मतलब आप समझिएगा, इसमें कई सारी विशेषताएं होती हैं। नंबर एक क्या होता है, नंबर एक क्या इसे समझ लीजिएगा, इस अवस्था में बच्चों के अंदर बनावट बहुत होती है। बनावट का मतलब बच्चे नकल बहुत करते हैं। आप बता दो डॉगी कैसे करता है, पापा कैसे बोलते हैं, मैडम कैसे डांटती हैं, दादी चिल्लाती कैसे हैं, या पापा बाइक कैसे स्टार्ट करते हैं, तो बच्चा हर चीज़ की नकल कर लेगा। यानी बच्चे के अंदर बनावट होती है। लेकिन एक चीज़ और भी है, बच्चों को सही गलत की जानकारी नहीं है, मीन्स कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है। एक और इसी में आता है जीववाद। जीववाद का मतलब होता है, आप देखते हो कि बच्चा जा रहा है और मान लीजिए बच्चा दीवार से टकरा गया, रोने लगा, आप गए अपने दीवार के एक थप्पड़ मार दिया और कह दिया अच्छा मेरे बच्चे को डांट रहे हो। अब बच्चा क्या हो गया, खुश हो गया। इसको बोलते हैं जीववाद। यानी उसको लगता है कि दीवार एक सजीव चीज़ है, इसने मुझे चोट पहुंचाई और मेरे पिता ने उसको डांट कर मारकर मेरा बदला ले लिया है। तो निर्जीव को सजीव समझने की जो विधि है, जो ये कॉन्सेप्ट है, इसको बोलते हैं जीववाद। और एक चीज़ और होती है इनरिवर्सिबिलिटी।
इनरिवर्सिबिलिटी का मतलब होता है अनुत्क्रमणीयता। इनरिवर्सिबिलिटी इसी को बोलते हैं अपलटावी। अपलटावी का मतलब होता क्या है कि जैसे किसी बच्चे को दो एक जैसी लंबाई वाली हमने लकड़ी दे दी, स्केल दे दिया जिनकी लंबाई बराबर है। अब दोनों बराबर की हैं, लेकिन एक को हम थोड़ा ऊपर उठा दें और एक को नीचे कर दें और कह दें बताओ कौन सी बड़ी है, तो जो आगे की ओर बढ़ी है बच्चा को उसी को बता दे बड़ी है। तो ये जो चीज़ें होती है ये समझ लो बच्चा ये जानता है five plus three is equal to eight, पाँच और तीन बराबर आठ, लेकिन उसी से वो अपने आप ये समझ नहीं सकता कि पाँच प्लस तीन बराबर आठ, इसका मतलब है आठ में से पाँच जाएगा तो बचेगा तीन। बच्चा वापस मूल जगह पे नहीं लौट पाता है, इसे बोलते हैं अनुत्क्रमणीयता, रिवर्सिबिलिटी, ऑप्शन नंबर सी। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस में, बच्चों और अधिगम के विषय में कौन सी चीज़ सही है? तो भैया ऑप्शन देख के मैं इतनी देर से बता रहा हूँ, अब तक आप समझ गए होंगे कि इसका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है। All, all children are naturally motivated to learn and capable of learning. हर बच्चे जो होते हैं वो सीखने के लिए स्वाभाविक रूप से प्रेरित होते हैं, सक्षम होते हैं। और एज ए टीचर हमें हमेशा ध्यान रखना है कि हर बच्चा कैपेबल है। ऑल चिल्ड्रन आर इक्वल, हमें ये मान के चलना है। And they have to possibility of learning, और उनके अंदर लर्निंग की पॉसिबिलिटी है। ठीक, तो ये हमें हमेशा सीख के चलना है, तभी तो हम समावेशी शिक्षा का निर्माण कर पाएंगे कि यार हर बच्चा बराबर है हमारी नज़र में, हर बच्चा बराबर है, चाहे वो भाषा के रूप में पिछड़ा हो, चाहे वो सामाजिक रूप में पिछड़ा हो, बुद्धि से पिछड़ गया हो, कोष से पिछड़ गया हो, हमें इस सबको नहीं देखना, हमें सबके साथ समान व्यवहार करना है। ठीक, तो इसका ऑप्शन नंबर होगा डी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर में आते हैं। हाँ, चालक विकास की दर में व्यक्तिगत विविधताएं होती हैं। भैया समझिएगा बच्चों के विकास का क्रम, इसमें लोग बड़ा कंफ्यूज रहते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों में है। आप एक शब्द ट्रिक याद रखिएगा, जी एफ, जी एफ कह सकते हैं गर्लफ्रेंड, जी एफ, तो जी पहले आता है, एफ बाद में। जी का मतलब होता है gross motor development, gross motor development यानी अपरिष्कृत या स्थूल। और सेकंड होता है एफ, फाइन मोटर डेवलपमेंट या परिष्कृत या सूक्ष्म। तो पहले बच्चा क्या करता है, जैसे मान लो पेन पकड़ा दो, बच्चे ने पेन से कॉपी में टेढ़ी मेढ़ी लकीरें खींच दी, तो जो टेढ़ी मेढ़ी लकीरें खींची इसको बोलेंगे ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट।
लेकिन इन्हीं टेढ़ी मेढ़ी लकीरों से वो ट्रायंगल बना दे, एंगल बना दे, रेक्टेंगल बना दे, कोई पॉलीगॉन बना दे, स्क्वायर बना दे, इसको बोलेंगे हम लोग क्या? फाइन मोटर डेवलपमेंट। ठीक, यानी बच्चा चलना सीख गया है, ये हो जाएगा ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट। लेकिन बच्चा पानी वाली जगह पे चलना या दीवार पे चलना या पतली जगह पे चलना या संभल के चलना सीखा है, इसको बोलते हैं फाइन मोटर डेवलपमेंट। तो बच्चा पहले क्या सीखता है? ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट, बाद में क्या सीखेगा? Fine motor development. इसका मतलब ऑप्शन नंबर इसका सही है बी। आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, वयस्कता का संक्रमण क्या होता है समझिएगा। एक ऐसी स्टेज जहाँ पे वयस्कता का संक्रमण हो उसे हम लोग किशोर अवस्था कहते हैं। क्या होता है कि इस अवस्था में बच्चे के अंदर शारीरिक, मानसिक, नैतिक, सामाजिक और प्रौढ़ावस्था, ये देखिए बीच का काल होता है, इसके बीच का काल होता है, इसीलिए सबसे कठिन काल होता है। इस अवस्था में क्या होगा, बच्चा दोनों अवस्था में रहेगा। लोग उसे बच्चा समझ रहे हैं लेकिन वो मन ही मन बड़ा हो गया है, मन ही मन बड़ा हो गया, यानी उसको ना तो बच्चे की स्वीकृति मिल रही है और ना उसको बड़ों की स्वीकृति मिल रही है। ठीक, तो किशोरावस्था वो एक ऐसी अवस्था हो गई जिसमें बालक परिपक्वता की ओर अग्रसर होता है, उसको लगता है कि हम वयस्क हो गए हैं और तभी कई बार वो वो गलतियां कर देता है जो वयस्क करते हैं। ठीक है ना, चलिए तो इसका क्या होगा भैया, डी वाला। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। भैया फिर देखिए जीन पियाजे आ गया। और मैंने आपसे कई कई बार आज कहा है, ज़्यादा ना करके सीधा देख लो डी वाला ऑप्शन में क्या कह रहा है, ज्ञान को सक्रिय रूप से संरचित करते हैं और जैसे जैसे वे दुनिया में व्यवहार कौशल का प्रयोग करते हैं अन्वेषण करते हैं। हमने पहले कहा बच्चे अपने आप बनाएंगे, अपनी दुनिया का निर्माण करेंगे, अन्वेषण करेंगे, नन्हे वैज्ञानिक होंगे, यानी ये वाला डी वाला ऑप्शन सही है। पियाजे वाला मैं बार बार कहता हूँ यही आता है। पियाजे के अनुसार बच्चे स्वयं सीखेंगे, बच्चे समूह में सीख सकते हैं, टीचर वहाँ पे केवल एज ए गाइड होंगे। बच्चे जन्म से ही सूचनाओं के संग्रह करने वाले प्राणी होते हैं। देखिए एक और दार्शनिक है जॉन लॉक, जॉन लॉक मुझे याद आ गया। जॉन लॉक ने कहा था बच्चे का मस्तिष्क कोरे कागज़ या स्लेट की तरह खाली होता है, ये जॉन लॉक का कहना था। लेकिन पियाजे ने इनके कथन को उल्टा कर दिया। इन्होंने कहा बच्चा जन्म से ही सूचना संक्रमण प्रणाली है, सूचना संक्रमण प्राणी है, यानी उसको सूचना इकट्ठा करने का शौक है। बच्चा जन्म से ही जिज्ञासु होता है, बच्चा जन्म से ही नन्हा वैज्ञानिक होता है, वो अपनी दुनिया का निर्माण स्वयं करता है। कैसे? आप किसी बच्चे को आठ दस चीज़ें दे दीजिए, दो तीन बच्चों को, देखिए वो कोई ना कोई गेम बना देंगे उसका।
कोई खाली डब्बा दे दो, कहो उसका लैपटॉप बना दें, एज ए लैपटॉप वो उसको एक्ट कर रहे होंगे। कोई टूटी फूटी चीज़ ले लेंगे, उसका मोबाइल बना के कान में लगा के घूम रहे होंगे। ठीक, तो इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? डी वाला। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। क्या मौखिक संवाद, भैया ले वाइगोत्स्की की बात कर रहे हैं। ले वाइगोत्स्की के अनुसार क्या कह रहे हैं कि बच्चे जो आपस में बात करते हैं उसको कहते हैं प्राइवेट स्पीच। बच्चे अपने आप से ही बात कर रहे हैं, इसको बोलते हैं क्या? प्राइवेट स्पीच। ठीक है भाई। देखिए पियाजे भी थे, पियाजे कहते थे कि जो अपने आप से बच्चे बात कर रहे थे वो अपरिपक्व होती है, लेकिन वाइगोत्स्की कह रहे हैं कि जो आरंभिक बाल्यावस्था होती है इस अवस्था में बच्चे अपने आप से बातें करते हैं, तो इसका ऑप्शन होगा A. Question number twenty eight में आते हैं, खिलौने, पहनावे की वस्तुएं, घरेलू, अभी भी बताया भैया, इसको बोलते हैं क्या? जेंडर स्टीरियोटाइपिंग, जेंडर रूढ़िबद्धता। देखिए हमारे यहाँ हर चीज़ जेंडर रूढ़िबद्धता को प्रदर्शित करता है। हमारे यहाँ कपड़े, खिलौने, घरेलू सामग्रियाँ, व्यवसाय, रंग, समाज में भूमिकाएं एक निश्चित है। जैसे खिलौने लिखा, हमने एग्जाम्पल क्या दिया था, लड़की होगी तो वो डॉल लेके आएगी, लड़का होगा तो गन लेके आएगा। मान लो इसमें कहीं लिखा है व्यवसाय, ऑटो चलाना होगा, टेंपो चलाना होगा तो पुलिस चलाएगा। महिला क्या करेगी? महिला किसी ऑफिस में जॉब करेगी, टीचर बन जाएगी, किसी आसपास के स्कूल में एज ए टीचर वो जॉब जॉब करने लगेगी, वर्क करने लगेगी। तो अपने यहाँ क्या है, खिलौने, पहनावे की वस्तुएं, रंग, कलर, घरेलू सामग्रियाँ, उनके साथ एक स्पेशल ट्रीटमेंट होता है कि पुरुषों के लिए अलग, महिलाओं के लिए अलग। इसे बोलते हैं जेंडरी सॉरी जेंडर स्टीरियोटाइपिंग, जेंडर रूढ़िबद्धता। चलिए ट्वेंटी नाइन में आते हैं भाई। कह रहा है एक प्रारंभिक कक्षा कक्ष में बच्चे अपने अनुभव लेके आती है। देखिए मेरा समावेशी शिक्षा का एक वीडियो पड़ा हुआ है जिसमें हमने साफ-साफ कहा है कि बच्चों के विचारों को मान्यता देनी चाहिए, बच्चों की बात को ध्यान से सुनना चाहिए। इससे क्या होगा, बच्चे का दिमाग खुलेगा, बच्चे की टीचर के साथ झिझक खत्म होगी। हो सकता है बच्चा ठीक बोल रहा हो तो उसका उत्साह बढ़ेगा, और कभी-कभी बच्चा गलत भी बोलता है तो भी हमें उसको डांटना नहीं, झिड़कना नहीं है, बल्कि पहले उसकी पूरी बात शांति से सुननी है। जहाँ जहाँ कमियाँ हों उसको बाद में बताओ कि बेटा इसको ऐसे नहीं ऐसे करो, डायरेक्ट नहीं बोलना है। आपने एक बार डांट दिया पूरा गलत है बेटा फिर से करके आओ, तो हो सकता है उसका वो इनकरेज ना हो, उसका उत्साह मर जाए। ठीक, तो हमें अगर कोई बच्ची या बच्चा कोई अनुभव लाता है, अपने विचार व्यक्त करता है, उसको ध्यान से सुनना चाहिए, पूरा सम्मान देना चाहिए। गलत भी है तो उसको कह सकते हैं बेटा बहुत बढ़िया तुमने प्रयास किया, एक काम करो उसको और अच्छे से तैयार करो, बच्चे के अंदर उत्साह हो जाएगा कि हाँ मेरा सम्मान हुआ। ठीक, और हम मान लो हंस दिए, डांट दिया तो उसका मन खराब हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, बिल्ट ऑन, उन्हें शामिल करके संचय करना चाहिए।
एंड लास्ट ऑप्शन है, ये समझिएगा। आप जानते हैं कोहलबर्ग ने पूरी कहानी बताई थी कि बच्चा, एक आदमी अपनी पत्नी की जान बचाने के लिए दवाई की चोरी करता है, क्योंकि जिसने दवाई बनाई है उसने उसका दस गुना रेट रख दिया था, उसके पास खरीदने के पैसे नहीं थे। अब अगर वो चोरी ना करता उसकी पत्नी मर जाती, तो उसने चोरी कर ली दवाई की। बाद में कोहलबर्ग ने लोगों से पूछा कि बताओ दुकानदार ने सही किया रेट को दस गुना बढ़ाकर, या उस व्यक्ति ने सही किया चोरी करके? तो इस पर काफ़ी चर्चा हुई, वो तो चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन समझिएगा बच्चों के विषय में अगर बात करें, बच्चे क्या होते हैं, बच्चों के अंदर एक सिस्टम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं the punishment and obedience orientation, यानी दंड एवं आज्ञा पालन अभिविन्यास। इसका मतलब क्या होता है, बच्चों को हमेशा अपने से परिवार में अपने से बड़े और साधन संपन्न व्यक्ति, मोहल्ले के बड़े और साधन संपन्न व्यक्ति या अधिकार संपन्न व्यक्ति और स्कूल में अधिकार संपन्न व्यक्ति से ये डर रहता है कि उनके द्वारा किसी तरह का कोई दंड न दिया जाए। देखिए बच्चे गलत काम क्यों नहीं करते? बच्चे गलत काम इसलिए नहीं करते हैं कि उनको लगता है यार गलत काम है नहीं करेंगे। वो गलत काम इसलिए नहीं करते हैं कि अगर ये करेंगे तो हमें डांट पड़ेगी, मार पड़ेगी। बच्चे पनिशमेंट से बचने के लिए गलत काम नहीं करते हैं। और पनिशमेंट किसके द्वारा? अपने परिवार, समाज, फैमिली और स्कूल के बड़े और अधिकार संपन्न लोगों की डांट से बचने के लिए वो गलत काम नहीं करते हैं। वो क्या सोचते हैं, इनके दिए जाने वाले दंड से बचने के लिए चिंतित रहते हैं। वे नियमों को उनको तोड़ने से होने वाले दुष्परिणाम को समझते हैं। उनको इससे मतलब नहीं कि ये सही गलत क्या है, उसको किसी कार्य के करने पर होने वाला जो परिणाम है उस परिणाम के आधार पर वो अच्छा या बुरा समझते हैं। जिसका परिणाम बुरा निकलेगा वो काम खराब, जिसका परिणाम अच्छा निकलेगा वो काम अच्छा। यानी इसका ऑप्शन नंबर सही होगा हमारा बी वाला। दोस्तों कैसा लगा वीडियो? मैंने पहली बार इस तरह का वीडियो बनाया है, तीन दिन तक प्रयास किया यूट्यूब पर ये जानने का कि कैसे पीडीएफ बनाई जाती है, कैसे क्या किया जाता है, बड़ी मुश्किल से प्रयास किया है। अगर आपको मेरा प्रयास अच्छा लगा हो तो भाई लाइक शेयर तो कर ही देना। और चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।